हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी, कैसे हैं आप सभी? मेरे लड्डू लाडो कन्हैया केशव, मेरे बिहारी लाला, मेरे गोपुल लाला की असीम कृपा से आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आशा करती हूँ आप सभी उनकी सेवा में बिल्कुल मगन मस्त होंगे। उनकी कृपा का, उनकी लीलाओं का हर पल हर क्षण आनंद ले रहे होंगे जी। आप सभी का स्वागत है मेरे लड्डू बाबू लाडो के चैनल में, Laddu Gopal and Ladli diaries में। आप सभी भी दर्शन कर लीजिए। बस अभी अभी आरती, सेवा, भोग सब पूर्ण हुआ है और मैं आज आप लोगों के साथ एक नई विषय लेकर के, एक नई चर्चा के साथ फिर से आ गई हूँ। तो आप सभी का हार्दिक स्वागत है मेरे लड्डू बाबू लाडो के चैनल में जी। तो आज का जो विषय है बहुत ही अहम है, ये भी एक प्रश्न है और ये एक बहुत ही देखिए ये एक कॉमन प्रश्न भी है और मैं इस पे ऑलरेडी मेरा अभी मैंने कुछ दिन पहले ही इस पे एक वीडियो बनाया हुआ था, लेकिन वो वस्त्रों को धुलने को लेकर के वीडियो था। तो यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो भी आप एक बार देख लीजिएगा और आप मेरे जो चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली मेरी वीडियोस की सारी ही नोटिफिकेशंस आप तक तुरंत पहुंच जाए, जल्दी पहुंच जाए जी। आज का जो विषय है वो है, क्या हमें लड्डू गोपाल के लाडो के अपने वस्त्रों को रोज धुलना चाहिए? अब गर्मियां आ गई हैं देखिए, तो क्या हमें गर्मियां हो चाहे सर्दियां हो, क्या हमें वस्त्रों को रोज धुलना होता है, आवश्यक होता है, धुलना जरूरी होता है? तो चलिए आज की अपनी चर्चा शुरू करते हैं। तो जी देखिए, कुछ दिन पहले ही मैंने अपने एक वीडियो डाला था, एक ब्लॉग मेरा ऑलरेडी अपलोडेड है कि लड्डू बाबू लाडो के वस्त्रों को रोज धुलना जरूरी है और धुलें तो कैसे धुलें, किन परिस्थितियों में धुलें, ठीक है। पहली चीज तो देखिए, ये जो पुष्प है ना, जो मेरे लाला लाली के पास में मैंने लाला लाली को पुष्प अर्पण किया है, ये पुष्प भी अब पुष्प नहीं रहा, ये पुष्प भी अब एक, इनमें इतनी ज्यादा, मैं आपको शब्दों में भी नहीं बता सकती, एनर्जीज कह सकते हैं, या अब ये पुष्प में एक ऐसी अलौकिक आप कह लीजिए कि एनर्जी और इतनी ज्यादा अलौकिक दिव्य इसमें शक्ति आ गई है कि आप इस पुष्प को यदि अपने पास रख लोगे, लड्डू बाबू लाडो का आशीर्वाद है ये, इतनी इसमें एनर्जी आ जाती है। तो सोचिए जो वस्त्र मेरे लाला लाली धारण करते हैं, उन वस्त्रों में कितनी एनर्जी होगी, कितनी दिव्यता, कितनी शब्द भी नहीं है कि वो तो बिल्कुल अमर है, वस्त्र क्या है वो।
तो उन वस्त्रों को आप खुद सोचिए, क्या रोज धुलना आवश्यक होता है? लाला लाली की स्पर्श की हुई चीज, लाला लाली की स्पर्श की हुई कोई भी बहुत, आप एक ये जो खेल खिलौने भी उनके हैं वो अलौकिक हैं। तो लाला लाली की पहनी हुई वस्त्र तो आप सोचिए धुलने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। आप ये सोचिए पहले, अब जो है वो वस्त्र और श्रृंगार बदल बदल के रोज का हो गया, नहीं तो पहले आप एक बारी पिछले उसमें देखिए तो एक ही वस्त्र धारण कराया जाता था प्रभु को। हाँ, आप एक वस्त्र धारण कराया जाता था, ऐसा नहीं होता था कि उसको हटा दिया फिर, ऐसा नहीं होता था, क्योंकि वो ही एक वस्त्र ही समझ लीजिए लाला लाली का, प्रभु का, शब्दों में भी मैं नहीं बता सकती हूँ कि वो क्या है। तो रोज धुलने जैसी वस्त्रों को कोई प्रश्न ही नहीं उठता है। यदि कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए कि आप भैया को, लाडो को दूध का भोग लगा रहे हो या आप कुछ खिला रहे हो, वो गिर जाता है, तब अलग बात है, तब आपने उसको हल्का सा गंगा जल से, यमुना जल से या हल्के पानी से आपने धुल दिया। नहीं तो यहाँ ये भी बात है कि जैसे उलन की पोशाकें हैं, आप रोज पहना रहे हो, रोज गंदी हो गई हैं, आपके हाथ लग रहे हैं, आपको थोड़ा जैसे वाइट है इसमें थोड़ा सा स्पॉट लग रहा है, तो आप धुल सकते हो। ठीक है, अब गर्मियां आ गई हैं, इसका मतलब ये नहीं कि जैसे आप और मैं लोग, हम लोग रोज नहाते हैं, अपने वस्त्रों को धुलते हैं, वैसे लाला लाली के वस्त्रों को नहीं धुला जाता है। प्रभु के वस्त्र तो खुद में ही इतनी, मैंने पहले भी बताया हुआ है कि ऐसी जो वस्त्र आप इनको नहीं पहना रहे हो, जो वस्त्र रखे हुए हैं, जो वस्त्र आपने जैसे हल्की सी सिलाई खुल गई है या ऐसा कुछ हुआ है कि अब आप उनको नहीं पहना रहे हो, उनको भी अगर आप उनकी, मैंने सदुपयोग बताया हुआ है कि उनको भी आप एक जगह एकत्रित करके आप उसकी पिलो बना करके भी अपने सर के नीचे रख के रात में सो जाते हो, तो आपकी, मैं क्या ही बताऊं, मतलब वो आपको क्या अनुभव होगा और न जाने आपकी कितनी जो नींद आना, बहुत ज़्यादा टेंशन, डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें तो दूर हो जाएंगी। तो लाला लाली के वस्त्रों को रोज धुलने की तो कोई सवाल प्रश्न उठता ही नहीं है, बिल्कुल ना धुलिए। आप क्या करिए, जहां जैसे आपने लाडो का ला, लाला का आज जो आप वस्त्र आपने ये पहनाया, कल जब जब आप इन्हें उतारेंगे, इनकी जगह पे रखेंगे, तो आप हल्का सा जब अगले दिन पहनाइए तो उसमें इस तरीके से आचमन कर लीजिए, बस। इसके अलावा आपको कभी भी नहीं धुलना होता है। ये तो मतलब मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि लाला लाली के वस्त्रों का स्पर्श है, उन्होंने पहना हुआ है, तो आप खुद सोचिए कि वो वस्त्र अब रह ही नहीं गए हैं।
ठीक है, अब आप तो कभी उनके वस्त्र गंदे होते ही नहीं हैं। लाला लाली के वस्त्र कभी गंदे नहीं होते हैं। और आपको पता है, सिया राम जी मेरे प्रभु माता रानी लक्ष्मण जी के साथ जब वनवास के लिए गए तो वो जो ऋषि एक महात्मा जी के घर गए, उनकी पत्नी माँ अनुसया जी ने सिया माँ को एक वस्त्र, एक साड़ी धारण करने को दी। उनका बहुत आदर सत्कार किया, उनको भोजन कराया, उनको वस्त्र धारण कराए। पीले कलर की साड़ी माँ को उन्होंने भेंट करी। वो साड़ी ना कभी मैली हो सकती थी, ना ही कभी वो फट सकती थी। और देखिए, वो तो उन्होंने उनको भेंट किया, लेकिन आप खुद सोचिए, महालक्ष्मी माँ की साड़ी, वस्त्र कभी क्या मैले, क्या कभी फट सकते हैं? तो आप खुद सोचिए, चौदह वर्ष के वनवास में जो मेरी महालक्ष्मी माँ, मेरी लाडो ने, माँ सिया ने जो वस्त्र पहने, कभी गंदे ही नहीं हुए। आप खुद सोचिए कि लाला लाली के वस्त्र कैसे ही गंदे या मैले हो सकते हैं, कभी हो ही नहीं सकते। आप एक चीज़ कभी मार्क करिए, कभी भी आप लाला लाली के वस्त्रों को एक जगह रख दीजिए। आप जहाँ पे भी अलमीरा में रखते हो, आप एक जैसे भी आप ऑर्गेनाइज करके रखते हो, रख दीजिएगा। एक दिन दो दिन बाद भी अगर आप उन उन पोशाकों को ना पहना के आप दूसरा बॉक्स ओपन करिए, उनको पहनाइए, आप खुद देखोगे उन पोशाकों में एक अलग ही चमक आ जाती है। तो कभी ये प्रश्न उठता ही नहीं है कि आपको कभी भी उनकी जो पोशाक है वो धुलना है। यदि कभी आपको धुलने की आवश्यकता हो, यदि कोई खाने की चीज़ जैसे दूध का भोग या आपने कुछ भी ऐसा भोग लगाया वो गिर गया हो, तब आप वस्त्रों को धुलिए, नहीं तो मत धुलिए। या आपको आपके ही हाथ होते हैं, हमारे हाथ कौन से, ये तो बस मेरे प्रभु माता रानी इतनी दयालु हैं कि वो हम उनको स्पर्श कर सकते हैं, न जाने कितने अपने शुभ कर्मों के फल से। तो हमारे ही हाथों से कभी हम पहना रहे होते हैं कैप या वस्त्र, तो थोड़ा मैल लगता है, आप उनको गंगा जल यमुना जल से स्नान जो है वो धुल दीजिए। और मैंने ये भी शेयर किया हुआ है, नहीं तो आप हल्के ब्रश से उसको जो है हल्का सा रब कर दीजिए। गंगा जल से धुलिए, गुलाब जल से धुलिए। आपको डिटर्जेंट पाउडर जैसा यूज नहीं करना है। गंगा जल से धुलिए, यमुना जल से धुलिए, गुलाब जल से धुलिए। गुलाब जल से ही मैंने बताया हुआ है, स्प्रे करके आप धुल सकते हो, पोत सकते हो। कभी भी डिटर्जेंट पाउडर का इस्तेमाल ना करिए, ना जाने क्या क्या चीज़ें वो लोग डालते हैं, वो फिर वो वस्त्र मेरे लाला लाली पहनेंगे तो वो चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं है। तो कभी भी वस्त्रों को धुलने के लिए अब अपने प्रश्न अपने जहन में ना लाइएगा, कोई आवश्यकता नहीं होती है धुलने की। यदि आपको कभी गंदे लगे तो धुलिए।
वो भी आपको, आप मेरे प्रीवियस वीडियो चेक कर लीजिएगा आपको किस प्रकार से धुलना है, ठीक है। इस तरीके से देखिए, कभी भी ये ना सोचिए कि लाला लाली के पास में दूध आपने पिलाया उनको गिर गया हो, या दाल चावल आपने भैया को खिलाया गिर गया। देखिए वो तो बच्चे हैं, वो आप जब उनको इतने भी संभल के खिलाओगे लेकिन वो गिरेगा ही गिरेगा, ठीक है। तो ये था आज का मेरा कुछ विषय कि लाला लाली के वस्त्रों को रोज धुलने की आवश्यकता नहीं होती है। आप उनको, जैसे मैंने बताया, जब आप अगले दिन पहनाइए थोड़ा सा आचमन कर दीजिए बस। तो ये था मेरा आज का कुछ वीडियो, मेरी कुछ भाव। आशा करती हूँ आप सभी को अपने प्रश्नों के उत्तर मिले होंगे। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली मेरी लड्डू बाबू लाडो की सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको तुरंत मिल जाए, जल्दी मिल जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने दूसरे ब्लॉग में बहुत जल्दी। हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी, हरी हरि बोलो जी, राधे राधे जी, हरि बोल।